आज भी महिलाओं का अकीले इस दुनिया में संगर्ष करके आगे बढ़ना बहुत कठीन होता है फेस्टिविल पे मुझे लगता है कि कोई भी फेस्टिविल मेरा तभी पूरा हो जबकि वो लोग भी फेस्टिविल इंजुआए कर सके मैं पूरी तरीके से अपने समाज और देश को समर्पित हूँ आज हम आपको अपने चैनल वी न्यूज में कैसी महिला से रुबरू कराने जा रहे हैं जो महिलाओं के लिए प्रेड़ना और आदर्श हैं और एक समाघ में महिलाओं के लिए वह हमेशा तत पर रहती काम करने के लिए हम बात करें स्वातिस सिंग जी की सबसे पहले हमारे चैनल वी आपका बहुत-बहुत स्वागत मजी आपके पूरे चैनल माथने बशुठ बहुत-बहुत कि इस तरह से आप समाज में लोगों की सेवा कर रहे हैं इसके बारे बताइए मनु जी मैं सबसे पहले तो आपको बताना चाहूंगी कि मैं स्वय में एक महिला हूँ और पूरे देश में बहुत छोटी सी उम्र में मैंने अपने पिता जी को खोया था मैं 17 और थी उस वकत उस आज भी महिलाओं का अकील इस दुनिया में संगहर्ष करके आगे बढ़ना बहुत कठीन होता है तो उसके बाद हम अपना पहले तो संगहर्ष करते रहे और फिर उसके बाद मुझे लगा कि क्यो ना जो समस्याइं हमने फेस करी है वो बाकी महिलाओं को नहीं फेस करनी मेरा जो मेन मोटीव था वह यह था कि महिला कैसे आत्म निर्भर बने कैसे सिक्षित हो आप जानتी है कि जहां एड्यूकेशन हो जाती आत्म निर्भरत अपने आपसे आ तो हम उन सारी चीजों को देखते हुए हमने इस और कदम बढ़ाया कि महिलाओं को सबसे पहले तो जो महिलाएं घरेलू काम करती हैं उन्हें सिक्षा मिलें उन्हें रोजगार मिलें और उनकी जो दिक्कते हैं वो हम तक आएं तो हम उनके लिए कुछ कर सकें आप जानते कि इतनी पॉपुलेशन है हमारे हिंदुस्तान की उसमें हर तरह के लोग हैं और महिला का शोशर कम हुआ है चुकि आज प्रदान मंतरी नरेंद मोदी जी और उत्र प्रदेश में माननी मुक्य मंतरी जी की सरकार है लेकिन उस कमी के बावजूद भी आप देखती हैं कि बहु सहाइटा के लिए आप मदद करती हैं तो किस तरह से आप से महिलायो जोड़ती हैं देखिए अपन व्यासत तो मैं इसका कोई प्रचार प्रशार नहीं करती हूँ लोग हमारे पास आएं उन्हें हम से हेल्प मिली तो वही पूरी कॉलोनी में बता देते हैं जा करके कि अग पूरा हो जबकि वह लोग भी फेस्टिविल इंज्यॉई कर सके अगर वह इंसान जो कि आर्थिक रूप से निर्धन है और वह फेस्टिविल नहीं इंज्यॉई कर पा रहा तो पुझे लगता है मेरा फेस्टिविल मनाना वेर्थ है तो मैं हर फेस्टिविल पे अलग तो उससे यह होता है कि उन्हें लगता है कि हाँ दीदी इस तरीके की हैं फिर उनसे मैं पूछ लेती हूँ कि भाई कोई दिक्कत तो नहीं है कोई समस्या हो तो उनके पास में नंबर से हमारे कुछ प्रोग्राम्स मैं यहां कराती हूँ तो उसमें मैंने इनको पुरा एक बना करके दे रखा है चार टाइप का कि अगर घरेलू इंसा है या फिर किसी रेप जैसी प्रोब्लम है या आपको कोई रोजगार नहीं मिल रहा है कहीं आपको व्यावसाई की स्थरों में प्राइवेट सेक्टर हो प्राइवेट सेक्टर ह में महिला अगर काम करती तो आपको मालूम है वहां भी उसे बहुत सारी परेशानिया होती हैं तो उन सब के लिए हमने बहुत सारी महिलाओं के पास आज की डेट में हमारा नंबर है तो वह उस माध्यम से पहले प्योर्टी रेनी है फिर कभी आपको अपने फैमिली को भी मैनेज करना है दोनों में से बतलब किसी एक को चूस करना पड़े इसके लिए आप कह सकती कि मैं बहुत भागिशाली हूँ कि मुझे ऐसी मा मिली है कि मुझे एक रतिवी काम नहीं करना पड़ता है घर का मैं पूरी तरीके से अपने समाज और देश को समर्पित हूँ और अपना चुकी मैं भाजपा से भी जुड़ी हूई हूँ तो भाजपा और समाज सेवा के अलावा मेरा दूसरा कोई कामी नहीं है मैं उन्हीं को समर्पित हूँ दोनों में कैसे मैं मताल मिल बैठा रहेंगे आप देखे हमारी सरकार जो है वो समाज सेवाई कर रही है समाज सुधार का काम कर रही है वो देख रही है कि हमारी जनता किस तरीके से आगे बढ़े उनका जीवन चैली किस तरीके से बढ़े किस तरीके से वो उचिसतर को में रखना कोई प्रियॉरेटी नहीं था न कि कंपल सरी था आज की डेट में हमारी सरकार ने क्या किया है आज भारतीय चंता पार्टी की सरकार ने सबसी बड़ा महिलां को जिसमें ना कोई धर्म महान ना आपकी जाती है कुछ नहीं है सब के लिए सार्वजनिक रूप से एक husband expired हो गया तो उसके सारे परिवार की लोग उस संपत्ति पे अपना अधिकार जताते थे और जो महिला होती है इसका बड़ा social होता था विचारी का उसको यह तो घर से निकाल दिया जाता था अब उसकी चोटे-चोटे बच्चे हैं उन्हें वह घर से निकाल के अकेले जा रही तो आज उसे ये प्रॉब्लम फेज नहीं करनी पड़ रही है, इसके लिए मैं अपनी सरकार को धन्यवाद में देती हूं कि माईलाओं के लिए, ये एक काम है, बाकी आप मुस्लिम समाज की माईलाओं को देख लीजे, उन्हें भी बहुत रिलीफ है, कोई भी कानून आता है तो थोड़ा टाइम लगता है 100% applicable होने में, लेकिन आज मैं समझती हूं कि 70-80% माईलाओं को तो ट्रिपल तलाग की वज़े से संतुस्टी है, आज भारती जंता पार्टी के सरकार के साथ में कितना मुस्लिम समाज जुड़ा हुआ है, बहुत मुस्लिम समाज जुड़ा तो वो हमारी ट्रस्ट अपने पैसों से अपने फंट से बनाने के लिए योज ना कर रही है कि उस जगह पे जाकर कि क्योंकि फीमेल्स के लिए ज़्यादा प्रोब्लम होती इसके लिए कि अगर आपको एक स्वक्ष सौचाले नहीं मिल रहा है स्कूल में और वैसे तो सरका सब जगह घर गाहों का करवा दिया है काम हमारे चैनल के माध्यां से मोआ पर महिलाओं को या और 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 वह चैनल को हमारी देखते हैं क्या संद Favor कि सबसे पहले एजुकेशन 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 क्योंकि एक ऐसा माध्यम है और उस एजुकेशन में वो कभी यह ना चूस करें कि हमें किस पे डिपेंड रहना है आप आत्म निर्भर हो के सेल्फ स्टडी करिए और डीप स्टडी करिए इतना पढ़ाई एक पढ़ाई मतलब एक एजुकेशन ही ऐसी चीज है जो पूरे समाच से करप्शन क्राइम दोनों ही चीजों को समाच कर सकती है अगर महिलाएं 100% एजुकेटेड हालां कि आज सक्षर्दा बहुत बढ़ी है लेकिन फिर भी अभी हमारे उत्तरप्रदेश में 100% एजुकेशन नहीं आ पा आज पड़ोस में किसी भी महिला के साथ कुछ भी होते हुए देखे तो संगटित होई है संगठन में शक्ति है अमारा लोगों भी है और ये वास्तविक्ता भी है कि आप महिलाएं अगर एक महिला के साथ कुछ अत्याचार ओड़ा दूसरी महिला अपना घर का दरवाजा बन कर लिए कि कभी अत्याचार या शोशड खतम नहीं होगा, दूसरी महिला को भी उसके साथ आके खड़े होना पड़ेगा, उसकी मदद करनी पड़ेगी, तब ही जब आप मुसीबत में होगी, तो दूसरी महिला आपके लिए खड़ी होगी, पुरी पुरी कॉलोनी में महि महिला भी निकल के किसी एक महिला के साथ हो रहा है शोशड को रोकने के लिए उनके अंगेज खड़ी हो जाए तो आप समझे कि सरकारों की चिंता बहुत खतम हो जाएगी 25 करोड की आवादी में हमारे मुख्यमंत्री जी पूरा प्रयास कर रहा है कि क्राइम को और करप्शन लेकिन घरेलू समस्याए है अब चाचा अपने भतीजे को मार रहा है यह भतीजा पुत्र को मार दे रहा है आपने देखा होगा कि एक मा कोई उसके बेटे ने मार दिया अभी कुछ समय की घटना थी तो पहले तो संसकारों की कम है संसकार पे भी महिलाउं को ध्यान देनी क लेकिन इसमें सरकार क्या कर सकती है, कि आपके परिवार के ही लोग एक दूसरे को मारने पे लगे हुए, तो उसमें तो कुछ भी नहीं कर सकता है, तो आप में खुद से संसकार, घर वालों के साथ बैठना, आप मोबाइल कम इस्तमाल करिए, मोबाइल से ज़्यादा परिवा यही संदेश देना चाहूंगे, शुक्रिया मैं हमसे इस खास बातचीत के लिए, तो यह थी हमारे साथ स्वाती सिंग जी, जिन्नोंने हमारे सभी सवालों का जवाब बहुत ही बेबाकी से दिया है, उनका कहना है कि अगर कहीं भी कोई भी क्राइम होता है, या भी कोई महि अगलाव के साथ गलत होता है, तो आप उसके लिए जरूर आवाज उठाइए, वीडियो जेनलिस्ट राज के साथ, मनु तिवारी, वी न्यूस लखनव, देश विदेश की ताजा खबर पाने के लिए, हमारे चैनल वी न्यूस को सब्सक्राइब करें, वह बेल आइकान द